नमस्कार, आप देख रहे हैं TPV News और मैं हूं आपके साथ आयुषी महर्षि। भारत ने महिला वर्ल्ड कप के 22वें मैच में बांग्लादेश को 110 रन से हरा दिया। भारतीय टीम ने बांग्लादेश के सामने 230 रन का टारगेट रखा था, जिसके जवाब में बांग्लादेश 119 रन पर ऑल आउट हो गई। बांग्लादेश की तरफ से सलमा खातून टॉप स्कोरर रही। भारत की ओर से स्नेह राणा ने सबसे ज्यादा चार विकेट चटकाए। झूलन गोस्वामी और पूजा वस्त्रकार ने दो दो विकेट लिए। बता दें कि टीम India की बांग्लादेश के खिलाफ ये लगातार पांचवी जीत है। जीत के साथ ही भारत महिला वर्ल्ड कप की पॉइंट्स टेबल में छह अंकों के साथ ही तीसरे पायदान पर पहुंच गई। अब भारत को अपना बचा हुआ एकमात्र मुकाबला 27 मार्च को साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेलना है। इसी के साथ भारतीय टीम ने सेमीफाइनल का दावा मजबूत कर लिया। तो चलिए फिलहाल के लिए सिर्फ इतना ही। इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट के लिए देखते रहिए TPV News. नमस्कार।